दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर अभी हाल ही में विधानसभा का चुनाव संपन्न हुआ है। चुनाव संपन्न होने के बाद सरकार बनी है, लगभग एक महीना होने को जा रहा है। 8 अक्टूबर को मतगणना हुई थी और हरियाणा की जो नई सरकार बनी थी वो 18 अक्टूबर को बनी थी, यानी कि दो दिन बाद हरियाणा की सरकार का वो एक महीना हो जाएगा। इससे पहले लोकसभा के चुनाव हुए थे। मई 2024 में, 25 मई 2024 को हरियाणा के अंदर लोकसभा के लिए वोटिंग हुई थी और 4 जून को मतगणना हुई थी, यानी कि 4 जून को लोकसभा की मतगणना और 8 अक्टूबर को विधानसभा की मतगणना। इसके बाद में अगर अब मैं आपसे ये कह दूं कि भारतीय जनता पार्टी दो चुनाव के बाद अब साथ साथ ही अगले चुनाव की तैयारी में, यानी कि जो दो हज़ार उनतीस में होना है, उसकी तैयारी में अभी से लग गई है। अब आप कहेंगे ये कौन सी बात है और ऐसा कैसे हो सकता है? तो मैं आपको बताऊं कि हरियाणा के अंदर, न केवल हरियाणा बल्कि पूरे देश के अंदर delimitation होनी है, परिसीमन होना है। हर 20 साल के अंदर परिसीमन का कार्य हुआ करता है और परिसीमन के बाद में नए स्तर पर नए तरीके से विधानसभाओं का, लोकसभाओं का गठन होता है, चुनाव होता है। अगर आप हरियाणा के अंदर देखें तो हरियाणा के अंदर delimitation इससे पहले 2006 तक पूरी हुई थी, 2007 में अधिसूचना हुई थी और 2009 का जो चुनाव हुआ था वो उसी समय के परिसीमन के हिसाब से हुआ था। कई नई विधानसभा सीटें अस्तित्व में आई थी। उस परिसीमन में यह जरूर था कि हरियाणा की जो 90 विधानसभा सीटें थी उनमें कोई बढ़ोतरी नहीं हुई थी और जो 10 लोकसभा की सीटें थी उनमें भी कोई बढ़ोतरी नहीं हुई थी। अब वर्तमान परिदृश्य में जो वर्तमान का परिदेश है इसके हिसाब से देखें अगर, तो फिर हरियाणा के अंदर लोकसभा की सीटें भी बढ़ेंगी और विधानसभा की सीटें भी बढ़ेंगी। और मैं जो आपसे कह रहा था कि इन चुनाव के बाद में, यानी कि जो एक महीना पहले जो हरियाणा की सरकार बनी है, इसके बाद अब अगले चुनाव की तैयारी के लिए, अगले चुनाव के लिए जो परिसीमन होना है उसकी रूपरेखा, उसकी व्यूह रचना में भारतीय जनता पार्टी के जो नीतिकार हैं, जो नीति नियंता हैं, जो रणनीतिकार हैं, वो सब लोग लग चुके हैं। देखा जा रहा है कि हरियाणा के अंदर ऐसे कौन सी विधानसभा सीटें हैं जहां कभी भाजपा नहीं जीती। देखा जा रहा है ऐसे कौन से तहसील हैं जिनके अंदर भाजपा की जीत नहीं हुई, ऐसी कौन सी उप तहसील है, ऐसा कौन सा ब्लॉक है और इसके साथ साथ ऐसा कौन सा गांव और गली मोहल्ला है जहां पर भारतीय जनता पार्टी को चुनाव में जीत नहीं मिली।
मैं आपको बताता चलूं कि परिसीमन के कार्य के जब अंदर जब delimitation हुआ करती है तो उसके अंदर काट छाट बड़े पैमाने पर होती है। जो राजनीति में रुचि रखते हैं वो बड़े पास से जानते होंगे कि पलवल विधानसभा क्षेत्र को 2007 में जो परिसीमन हुआ था उसके अंदर पहले रिजर्वेशन कोटे में डाल दिया गया था आरक्षित क्षेत्र में, लेकिन कहा जाता है उसके बाद जब अर्जियां लगी, ऑब्जेक्शन लगे और उन ऑब्जेक्शंस की सुनवाई के दौरान उनको जब ठीक किया गया तो फिर पलवल विधानसभा क्षेत्र आरक्षित नहीं हुआ, रिजर्व नहीं हुआ। खैर, अब हरियाणा के अंदर जो 90 विधानसभा सीटें हैं और 10 लोकसभा सीटें हैं, संभावना ऐसी है कि ये 10 लोकसभा सीटों से जो बढ़ करके 14 हो सकती हैं, 4 लोकसभा सीटें बढ़ सकती हैं कम से कम। और विधानसभा के लिए जो 90 विधायक बनते हैं हरियाणा में, 90 विधानसभा की सीटें हैं, इनमें चर्चा है कि ये 126 तक पहुंच सकती हैं, इनमें 36 बढ़ सकते हैं। हरियाणा के अंदर विधायक बढ़ने का, विधानसभा सीटें बढ़ने का मैंने आपसे इसलिए जिक्र किया है या कोट किया है कि आपको ध्यान होगा कि हरियाणा के विधानसभा नया भवन बनाने की बात चल रही है और नया भवन बनाने के लिए जो रूपरेखा रच करके गए थे वो हरियाणा विधानसभा के जो पूर्व अध्यक्ष थे ज्ञानचंद गुप्ता, ज्ञानचंद गोयल, उन्होंने उस समय पहले ही रख दी थी। और विधानसभा के जो पूर्व अध्यक्ष ज्ञानचंद जी ने उस समय लोकसभा अध्यक्ष को और केंद्र सरकार को चिट्ठी लिखी थी, जो उसका मजमून बना करके भेजा था, कहा था क्योंकि हरियाणा के अंदर विधानसभा सदस्यों की संख्या लगभग 1.5 गुना तक हो सकती है, इस लिहाज से पहले से ही विधानसभा का भवन नया बन जाए। इसलिए मैं बता रहा हूं आपको कि जो बढ़ने की उम्मीद है वो लगभग 36 सीटें हरियाणा के अंदर विधानसभा की और लगभग 4 सीटें लोकसभा की, जैसा रेशियो बनता है। अभी तक का देखें तो 90 विधायक हैं और 10 सांसद बनते हैं, एक लोकसभा के अंदर 9 विधानसभा सीटें। और अगर आगे चलेंगे तो फिर अगर 14 लोकसभा की सीटें और उसमें 14 जरब 9 यानी कि 14 गुणा 9 तो 126 वो भी आ जाता है। जो परिसीमन का कार्य होना है, उस परिसीमन के कार्य के अंदर ऐसे कौन से काम किए जाएं जिससे कि भारतीय जनता पार्टी को आगे भी सत्ता के समीप रहने में कोई दिक्कत ना हो। सबसे दोस्तों महत्वपूर्ण बात यह है कि जब हरियाणा के अंदर विधायकों की संख्या बढ़ जाएगी, जब हरियाणा के अंदर लोकसभा के 4 सदस्य बढ़ जाएंगे, तो आप फिर मान लें कि राजनीतिक रूप से हरियाणा की शक्ति बढ़ेगी। एक तो ये प्रमुख बात है और हरियाणा के लिए ये फील गुड की बात है कि जब शक्ति बढ़ती है, ताकत बढ़ती है, तो फिर उस लिहाज से ही पार्टी जो हिस्सा मिलता है विकास के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से, वो भी उसी लिहाज से मिला करता है। दूसरा जो मैं आपसे कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की जो नीति निर्धारक है उनकी सोच है कि किस प्रकार से delimitation कराई जाए, तो फिर उसका एक अंदाज है, उसका एक फलसफा कह सकते हैं कि तमाम बूथ वाइज भारतीय जनता पार्टी के नेता कार्यकर्ता लगे हुए हैं, लग चुके हैं कि कौन से एरिया में हम कमज़ोर हैं, कौन से में मजबूत हैं और जहां पे कमजोरी है किस लिहाज से किया जाए जिससे कि सत्ता की चाबी अपने पास रहे।
दूसरी बात ये आ जाती है दोस्तों, और सबसे प्रमुख बात होती है जो मैं आपसे कह रहा था कि एक चुनाव लोकसभा का और उसके तुरंत बाद विधानसभा का और फिर अगले पांच साल की तैयारी शुरू। परीक्षा अगर हो, जो छात्र परीक्षा देते हैं परीक्षार्थी, उनके लिए जब एक परीक्षा दिया करते हैं, जो फाइनल टेस्ट हुआ करता है, उसके बाद में जो परीक्षा के बाद में अगली क्लास में बैठते ही, अगली कक्षा में जाते ही बच्चों की तैयारी शुरू हो जाती है एक साल बाद होने वाली परीक्षा की। इस लिहाज से अगर परीक्षा की तैयारी कंटिन्यू आदमी की चलती रहती है तो फिर सफलता कदम छुआ करती है। और कुछ इसी लिहाज से, कुछ इसी अंदाज में भारतीय जनता पार्टी का अगर आप देखें तो फिर काम करने का तरीका है। परिसीमन के लिए जो आयोग बनना है उसके सदस्य तय हो चुके हैं। लगभग लगभग 2026 तक delimitation का काम पूरे उफान पर होगा और संभवतः ये 2026 के अंत तक सारी जो प्रक्रिया लगभग पूरी हो जाएगी। उसके बाद ये तय हो जाएगा कि कितने विधानसभा क्षेत्र बनेंगे, कौन से विधानसभा क्षेत्र आरक्षित होंगे। अगर इस गणना में दे जो मैं आपसे कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं, जो उनके नीति नियंता हैं, नीतियां बनाने वाले हैं, कार्यक्रम तय करने वाले लोग हैं, उनके अंदर अभी से ही ये चर्चा है कि ऐसी कौन सी विधानसभा की सीटें हैं जब भाजपा कभी नहीं जीती। जब ये गिनती होगी तो उनके अंदर जरूर आएगा नाम किलोई का। उनके अंदर अगर फरीदाबाद की बात करें तो पृथला विधानसभा का नाम जरूर आएगा जो 20 साल में कभी एक बार भी नहीं जीती। उनमें से कौन सी सीटें रिजर्वेशन में डाली जाएं, किसके अंदर delimitation में उनसे कौन से गांवों की, कौन से एरिया की काट छाट की जाए, इस लिहाज को लेकर के अभी से होमवर्क शुरू है। अगर मैं आपसे बात कर लूं अपने जिले पलवल और फरीदाबाद जिले की, तो आप इसमें तय मान करके चलें कि पलवल और फरीदाबाद आने वाले चुनाव के अंदर जो दो हज़ार उनतीस में होना है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि ये दोनों जो अभी तक एक ही लोकसभा में आते हैं, ये अलग-अलग लोकसभा में चले जाएं। और अगर जहां तक विधानसभा की बात करें तो फरीदाबाद और पलवल के अंदर आप फरीदाबाद जिले में माने जहां पर कि टेक्निकली तो छह विधानसभा सीटें हैं, लेकिन अगर भूगोल के हिसाब से देखें तो फिर एक सीट इनमें रूरल है कंप्लीट। लेकिन अगर देखें तो इन छह विधानसभाओं में बढ़ा करके आने वाले चुनाव में तीन विधानसभा नई हो सकती हैं। अभी तक फरीदाबाद जो जिले के अंदर जो छह विधानसभा की सीटें हैं उनमें तिगांव, फरीदाबाद, फरीदाबाद एनआईटी, बड़खल, बल्लभगढ़ और पृथला, ये छह विधानसभा सीटें, इनके अंदर आप छह में मान करके चलिए कि आने वाले जो दो हज़ार उनतीस का परिसीमन होना है उसके लिए हो सकता है कि कुछ गांव पलवल से और ले लिए जाएं और ये नौ विधानसभा सीट बन जाएं। इसके अंदर जो नौ विधानसभा की सीटें बने उसके अंदर आप तिगांव और फरीदाबाद सिटी का जो एरिया है इसमें से एक नई विधानसभा सीट निकल सकती है, क्योंकि तिगांव में लगभग चार लाख के आसपास वोट जा रहे हैं। अगर आगे देखें तो फिर बड़खल और एनआईटी में से भी एक सीट निकल सकती है। और उसके बाद चलें तो फिर बल्लभगढ़ और पृथला, इन दोनों विधानसभा क्षेत्रों में से कुछ पलवल का एरिया जोड़ करके एक विधानसभा सीट नई यहाँ बन सकती है। अगर ऐसा हुआ तो फिर फरीदाबाद जिले के अंदर नौ विधानसभा सीट हो जाएंगी और Faridabad Loksabha फिर अपने बूते पर चलने वाली लोकसभा हो जाएगी, जिसके अंदर की पलवल जिले का हिस्सा ना रहे। अगर पलवल जिले की बात करें तो पलवल जहां पर अभी तक तीन विधानसभा की सीटें हैं, पलवल, हथीन और हसनपुर होडल, इन तीन विधानसभा सीटों में भी आने वाले चुनाव के लिए बढ़कर के पांच तक पहुंच सकती हैं। कुछ एरिया यहाँ पर मेवात का भी जोड़ा जा सकता है, कुछ एरिया यहाँ पर सोहना क्षेत्र का भी जोड़ा जा सकता है और इनको मिला करके बनाया जा सकता है तीन से बढ़कर के पांच विधानसभा। पलवल के अंदर कहें तो फिर पलवल विधानसभा में जिसमें लगभग तीन लाख वोट होने जा रही हैं, तो पलवल विधानसभा से हो सकता है कि बैसलात का एरिया अलग करके और उसमें कुछ गांव जोड़ करके और पलवल एक सिटी अलग सीट बना दी जाए। अगर होडल और जो चांट का एरिया मैं बता रहा हूं आपको, बैसलात का बता रहा हूं, उनमें से कुछ जोड़ करके और फिर कुछ हथीन क्षेत्र के गांव निकाल करके एक सीट वहां बन सकती है। यानी कि हसनपुर सीट एक बार फिर प्रभाव में आ सकती है जो पहले कभी रही है, और इसके साथ साथ बैसलात की एक सीट प्रभाव में आ सकती है। फरीदाबाद के अंदर जहां छः से नौ विधानसभा हो सकती हैं तो पलवल में तीन से ये नफरी पांच तक पहुंच सकती है। किस हिसाब से लोकसभाओं का गठन हो हरियाणा के अंदर, जो चार सीट अगर बढ़नी है, किस लिहाज से विधानसभाओं का गठन हो जिससे कि आने वाले समय में भी भारतीय जनता पार्टी अपनी सत्ता को बरकरार रख सके, खासकर नज़र भारतीय जनता पार्टी की इस पर है, क्योंकि सत्ता में बीजेपी है केंद्र और स्टेट के अंदर, तो फिर भारतीय जनता पार्टी के जो नेता कार्यकर्ता काफ़ी हद तक अपने हिसाब से परिसीमन आयोग को अपनी रिपोर्ट दे पाएंगे। हालांकि इसमें अर्जियां सभी की होती हैं, इस परिसीमन के अंदर पक्ष विपक्ष की कोई बहुत ज़्यादा बात हुआ नहीं करती, लेकिन फिर भी जिनकी सत्ता होती है उनको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट जरूर मिल जाते हैं। और इसके अलावा जो जाग कर काम करते हैं, जो मैंने बताया कि भारतीय जनता पार्टी के लोग अभी से वो लिस्ट बनाने लगे हैं, कौन सा गांव, कौन सा बूथ, कौन सी गली, कौन सा मोहल्ला, कौन सा एरिया, कौन सा ब्लॉक, कि जहां पर कभी जीत मिलती नहीं है वहां पर किस लिहाज से ऐसा किया जाए कि उनमें से कुछ रिजर्वेशन में जाएं और कुछ कॉम्बिनेशन ऐसा बिठा दिया जाए कि भारतीय जनता पार्टी का सत्ता का सूत्र तय हो सके। वैसे आपको क्या लगता है कि परिसीमन के बाद हरियाणा की जो अगली दिशा कैसी होगी? आपको क्या लगता है कि खासकर जो फरीदाबाद और पलवल के हमारे दर्शक हैं, जो मैं आपको बता रहा था कि फरीदाबाद अलग लोकसभा हो सकती है और पलवल के साथ मिलकर के एक अलग लोकसभा आने वाले दिनों में हरियाणा के राजनीतिक मानचित्र पर आ सकती है। आपको क्या लगता है कि परिसीमन के अंदर या कोई भी कार्य होता है जो मैं आपको बता रहा था, क्या बिना तैयारी के भी किसी प्रकार की कोई फतेह मिल सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।